हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है stoichiometry ऑफ reaction. तो स्टूडेंट्स, stoichiometry क्या होता है रिएक्शंस का, आइए देखते हैं। हमारे सामने लिखा हुआ है nitrogen plus hydrogen equal to ammonia. इसका मतलब होता है कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन के साथ में रिएक्ट करके अमोनिया फॉर्म करता है। तो स्टूडेंट्स, नाइट्रोजन रिएक्शन में किस तरीके से एग्जिस्ट करेगा, N2 की फॉर्म में, और हाइड्रोजन किस तरीके से एग्जिस्ट करेगा, H2 की फॉर्म में, और जो आपका अमोनिया होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, NH3। अब स्टूडेंट्स, ये जो रिएक्शन लिखी है मैंने N2 plus H two equal to N H three, क्या ये बैलेंस है? तो ये बैलेंस नहीं है। यहाँ पर दो नाइट्रोजन एटम है और यहाँ ओनली वन नाइट्रोजन एटम है, जबकि यहाँ पर हाइड्रोजन नंबर कितना है, थ्री है, और यहाँ पर हाइड्रोजन ओनली कितने हैं, टू है। तो स्टूडेंट्स, बैलेंस करने के लिए आप क्या करते हो, हाइड्रोजन के आगे यहाँ पर थ्री लगाते हो और एन एच थ्री के आगे कितना लगा देते हो, टू लगा देते हो, और यहाँ पर आप चाहो तो वन लिख सकते हो, अदरवाइज छोड़ सकते हो। एक और बात स्टूडेंट्स, ये तीनों ही किस फॉर्म में है, गैसियस फॉर्म में है, इसलिए मैं इनके पास में ब्रैकेट में क्या लिख देता हूँ, जी लिख देता हूँ, जो कि गैसियस स्टेट को डिनोट कर रहा है। तो स्टूडेंट्स, अब ये जो रिएक्शन है ये मेरी बैलेंस है। तो रिएक्शन की stoichiometry क्या होती है, ये ही रिएक्शन की stoichiometry है, यानी कि एक बैलेंस्ड इक्वेशन जो होती है वो रिएक्शन की स्टोइकियोमेट्रिक होती है। यानी इस रिएक्शन में reactants और products के बीच के क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप को जो बताए वो रिएक्शन की stoichiometry. रिएक्शन की जो लिखी हुई है ये, इसकी जो शकल है, इसका जो फेस है, वो ही रिएक्शन की stoichiometry होती है। रिएक्शन की stoichiometry हमें बता रही है कि वन एन टू रिएक्ट करता है थ्री एच टू के साथ में और फॉर्म करेगा क्या, टू एन एच थ्री। ठीक है स्टूडेंट्स, इसको आप ऐसे भी कह सकते हो, यानी रिएक्शन की stoichiometry से हमें रेशियो पता चल रहा है कि एन टू जो है वो हाइड्रोजन से किस रेशियो में रिएक्ट करेगा, एक नाइट्रोजन थ्री हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के साथ में रिएक्ट करता है। वन एन टू रिएक्ट करता है किसके साथ में, थ्री एच टू के साथ में, और अमोनिया के टू मॉलिक्यूल प्रोडक्ट करेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, दूसरी चीज, आप इसको मोल और वेट दोनों ही फॉर्म में एक्सप्लेन कर सकते हो। मोल की फॉर्म में तो किस तरीके से एक्सप्लेन करोगे, जैसे आप ये कह सकते हो कि one mole N two react कर रहा है किसके साथ में, थ्री मोल एच टू, और क्या फॉर्म कर रहा है, टू मोल एन एच थ्री। ठीक है स्टूडेंट्स, जैसे आप ऊपर बोल रहे थे कि एक N two three H two, इसी तरह मैंने सिर्फ क्या ऐड कर दिया, मोल वर्ड ऐड कर दिया, यानी कि वन मोल एन टू को रिएक्ट करने के लिए कितने हाइड्रोजन चाहिए, थ्री मोल हाइड्रोजन चाहिए, तब जाकर के वो two mole N H three form कर पाएंगे। तो ये जो रिलेशनशिप हमको पता चल रहा है इसी को रिएक्शन की stoichiometry कहा जाता है। और ये जो नंबर है ना वन, थ्री और टू, इसको स्टूडेंट्स नाम दिया जाता है स्टोइकियोमेट्रिक स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। ये स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है स्टूडेंट्स वन थ्री और टू यहाँ पर। इसको वेट के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो? हमें पता है मोल इक्वल टू फॉर्मूला होता है mole equal to weight upon molecular weight. तो स्टूडेंट्स वन मोल एन टू का जो वेट होता है वो कितना होता है? ट्वेंटी एट ग्राम। एच टू का जो वेट होता है कितना होता है? टू ग्राम। लेकिन यहाँ पर कितने हैं? थ्री। तो अगर मैं मोल की जगह रखूं थ्री और एच टू का मोलिकुलर वेट है टू, तो मेरे पास वेट कितना आ जाएगा? वेट आ जाएगा टू इंटू थ्री, टोटल कितना हो जाएगा वो सिक्स हो जाएगा। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो सिक्स ग्राम। और एन एस थ्री का मोलिकुलर वेट होता है स्टूडेंट सेवनटीन, तो मोल आपके पास में कितने? टू, तो two equal to weight upon molecular weight हो जाएगा सेवनटीन, तो डब्ल्यू इक्वल टू आपका कितना आ जाएगा? थर्टी फोर आ जाएगा। तो आप ये कह सकते हो कि थर्टी फोर ग्राम आपका क्या फॉर्म हो रहा है? अमोनिया फॉर्म हो रहा है। यानी ये कह सकते हो अट्ठाईस ग्राम एन टू रिएक्ट करता है सिक्स ग्राम एच टू से, और फिर कितना ग्राम अमोनिया फॉर्म करता है? थर्टी फोर ग्राम फॉर्म करता है। तो ऊपर वाला जो रिलेशन मैंने बताया वो मोल की फॉर्म में है कि वन मोल एन टू रिएक्ट करेगा थ्री मोल एच टू से, तो फॉर्म करेगा टू मोल एन एस थ्री, और ये रिलेशन ही क्या कहलाता है? रिएक्शन की stoichiometry कहलाता है। और जो नीचे वाला है वो ग्राम की फॉर्म में है, वेट की फॉर्म में है कि अट्ठाईस ग्राम twenty eight gram N two react करता है सिक्स ग्राम एच टू के साथ में, तो फॉर्म करेगा थर्टी फोर ग्राम क्या एन एस थ्री फॉर्म करेगा। तो स्टूडेंट्स रिएक्शन की stoichiometry से आप क्या समझे कि किसी भी रिएक्शन में रिएक्टेंट्स और products का क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप जो होता है उसी को रिएक्शन की stoichiometry कहा जाता है। एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि कोई आपसे कहे कि मीथेन है और मीथेन का कंबशन कराना है, तो कंबशन में आप किससे रिएक्ट कराते हो? ऑक्सीजन से रिएक्ट कराते हो। तो मीथेन एक क्या है आपका? हाइड्रोकार्बन है, और हाइड्रोकार्बन के कंबशन होने पर दो ही product फॉर्म होते हैं, एक तो कौन सा? कार्बन डाइऑक्साइड, और दूसरा वाला आपका कौन सा फॉर्म होगा? वाटर फॉर्म होगा। तो स्टूडेंट्स मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर, ऑक्सीजन का फॉर्मूला होता है O two equal to carbon dioxide का फॉर्मूला होता है सी ओ टू, और वाटर का फॉर्मूला होता है क्या? एच टू ओ। तो स्टूडेंट्स ये अभी बैलेंस है क्या? नहीं है। तो ये रिएक्शन की stoichiometry नहीं है, यानी ये रिएक्शन की सही शकल नहीं है जो हमें चाहिए थी। तो रिएक्शन की शकल बनाओ, देखो कार्बन एक है तो सी ओ टू एक है, ठीक है, बैलेंस है। हाइड्रोजन यहाँ पर फोर है, यहाँ ओनली टू है, तो आप आगे टू लगा दो तो ये टू एच टू हो गया। अब ऑक्सीजन काउंट करो इधर टू और टू फोर, तो यहाँ पे अगर मैं टू लगा दूं तो अब मेरी ये रिएक्शन कंप्लीटली बैलेंस हो गई। तो बैलेंस इक्वेशन की शकल को ही स्टोइकियोमेट्रिक मैंने नाम दिया है आपको कि ये रिएक्शन की stoichiometry होगी। और इसमें जो ये आगे लिखे हुए हैं इसमें कुछ नहीं है तो वन लिख दूं, ये टू, ये वन और ये टू, ये इनके स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट हो गए। और ये क्वांटिटेटिवली रिलेशनशिप को बता रहे हैं, यानी कि वन सी एच फोर को कंबशन करने के लिए कितना मोल ऑक्सीजन चाहिए? टू मोल ऑक्सीजन चाहिए, तब जाके हमें one mole C O two as a product मिलेगा और टू मोल वाटर का एज ए product हमको मिल जाएगा। तो क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप को जो बताता है वो ही रिएक्शन की stoichiometry होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया। आते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जिसका नेम है क्या, limiting reagent. और limiting reagent को शॉर्ट में हम क्या कह सकते हैं, एल आर। तो स्टूडेंट्स limiting reagent क्या होता है उसको समझते हैं, आइए देखते हैं। जैसे कि एक इक्वेशन अभी मैंने आपको लिखी थी कि N two plus three H two equal to two N S three, यानी नाइट्रोजन हाइड्रोजन से रिएक्ट करके क्या फॉर्म करेगा, अमोनिया फॉर्म करेगा। अब स्टूडेंट्स मैं अगर आपसे इस इक्वेशन में कहूँ कि आपके पास में अगर जो नाइट्रोजन है वो टेन मोल है, तो आपको पता है वन मोल कितना फॉर्म कर रहा था, टू मोल अमोनिया, तो टेन मोल कितना कर देगा, ट्वेंटी मोल अमोनिया फॉर्म कर देगा। अगर मैं इसको कितना लेता हूँ, फिफ्टीन लेता हूँ, तो फिफ्टीन मोल अमोनिया कितना फॉर्म कर देगा, आप बता दोगे कि सर थर्टी मोल, क्योंकि जितना हम एन टू ले रहे हैं अमोनिया उससे क्या बन रहा है, डबल बन रहा है। तो यहाँ पर मैंने टेन लिया, आपने ट्वेंटी कर दिया, फिफ्टीन लिया, आपने थर्टी कर दिया। लेकिन यहाँ पर मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, हाइड्रोजन को ना मैंने बताया है ना आपने पूछा है। लेकिन अगर बात की जाए दोनों के मोल दिए जाए, या फिर पहले एक बार सिर्फ हाइड्रोजन का डिस्कस कर लो। जैसे आपको पता है कि थ्री मोल एच टू कितना फॉर्म करते हैं, टू, तो थर्टी की अगर मैं बात करूं थर्टी मोल एच टू कितना फॉर्म करेंगे, ट्वेंटी। अगर मैं आपसे करूं सिक्सटी की बात करूं, सिक्सटी कितना फॉर्म करेंगे, तो आप क्या कहोगे, फोर्टी। तो अगर केवल हाइड्रोजन को अमोनिया से रिएक्ट, रिएक्ट करा करके केवल हाइड्रोजन से अमोनिया का पूछूं मैं कि कितना बनेगा, तो भी आप बता दोगे। नाइट्रोजन दे करके पूछूं कि कितना अमोनिया बनेगा, तो भी आप बता दोगे। लेकिन अगर मैं दोनों को एक साथ रखूं तो फिर आप कैसे बताओगे कि कितना अमोनिया फॉर्म होगा। जैसे कि मान लो मैंने आपसे कहा कि हमारे पास में दस मोल एन टू है और हमारे पास में पंद्रह मोल एच टू है, तो फिर अमोनिया कितना मोल फॉर्म होगा, ये कैसे पता चलेगा स्टूडेंट्स दोनों में से। तो दोनों में से वो reagent जो पहले खत्म हो जाएगा वो limiting reagent कहलाएगा। रिएक्शन की limiting reagent की डेफिनेशन आप क्या दे सकते हो कि the reagent which is totally consumed in a reaction, यानी कि वो reagent जो किसी भी रिएक्शन में टोटली कंज्यूम हो जाए, पूरा खत्म हो जाए, उसको आप limiting reagent कहते हो। और वो ही ये बताता है कि product आपका कितना फॉर्म होगा। इसको समझने के लिए एक सिंपल सी इक्वेशन, एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। मान लो कि ये आपका कोई भी फ्रेंड है या आप हो ये खुद, और आप कहीं जाते हो, बाहर पढ़ रहे हो, और उस वक्त जब आप बाहर पढ़ रहे हो तो डेली एक जगह आप खाना खाने के लिए जाते हो, और जहाँ खाना खाने जाते हो वहाँ पर आप डेली की बारह रोटी खा जाते हो और चार बाउल आप क्या ले लेते हो, सब्जी काम में ले लेते हो। तो एक दिन मान लो आप लेट हो गए, और लेट होकर के आप जब लेट पहुंचे तो उस वक्त तो होटल मैनेजमेंट ने आपको कह दिया कि आज ओनली वन बाउल सब्जी है, हाँ रोटी पूरी बारह है, आप ले सकते हो। तो जब आप चार रोटी सॉरी चार बाउल के साथ में कितनी रोटी खा रहे थे? बारह। लेकिन आज आपको उसने एक ही बाउल दिया है तो आप कितनी रोटी खा पाओगे? तीन रोटी खा पाओगे। नौ रोटियाँ जो आपकी है वो क्या रह जाएँगी? बची रह जाएँगी, अब वो कोई काम की नहीं है। यानी आपने खाना कहाँ तक खाया? जब तक दोनों में से कोई एक चीज खत्म नहीं हो गई जितनी उसने आपको दी थी। और पहले कौन खत्म हो गया? सब्जी खत्म हो गई, बाउल खत्म हो गए, तो फिर आप क्या नाम दे दोगे कि ये क्या है आपका limiting reagent है। तो स्टूडेंट्स जैसे उसने हमको टेन मोल दिए, फिफ्टीन मोल दिए, अब इन दोनों में से जो पहले खत्म हो गया, एक के भी खत्म होते ही रिएक्शन तो वहीं पे रुक जाएगी। कोई भी एक खत्म हो गया दोनों रिएक्टेंट में से तो रिएक्शन वहीं रुक जाएगी, फिर चाहे दूसरा रिएक्टेंट बचा हुआ हो, product तो नहीं बन पाएगा ना। तो हमें पता है रिएक्शन की stoichiometry से हमें ये पता था कि N two plus three H two equal to two N S three, यानी कि one mole N two react करता है कितने मोल से? Three mole, three mole H two के साथ में रिएक्ट करता है, वन थ्री से रिएक्ट करेगा। तो उसने जो हमको टेन मोल दिया है तो टेन मोल रिएक्ट करेगा किसके साथ में? थर्टी मोल एच टू के साथ में। लेकिन हमारे पास में मोल है कितने? थर्टी मोल है क्या एच टू के? नहीं, उसने हमको क्वेश्चन में कितने दिए हैं? फिफ्टीन ही तो दिए हैं। तो इसका मतलब एच टू के मोल थर्टी होने चाहिए थे, लेकिन वो पंद्रह ही है, यानी कि वो क्या है? कम है, वो जल्दी खत्म हो जाएँगे, और वो कम है तो वो क्या है? Limiting reagent है, एल आर है। और limiting reagent जो पहले खत्म हो गया उस वो ही ये बताता है कि product कितना फॉर्म होगा, वो ही product का डिटर्मिनेशन करेगा। तो कैसे डिटर्मिनेशन करेगा उसको देखते हैं। जैसे ही आप दो, सबसे पहले आपको क्या करना है, दोनों रिएक्टेंट्स को आपस में कंपेयर करना है, फिर देखना है कि दोनों में से कौन कम है। अब जैसे यहाँ पर एच टू कम है, थर्टी मोल हमें रिक्वायर्ड है, लेकिन हमारे पास है कितना, वो ओनली फिफ्टीन मोल है। तो अब जो limiting reagent आपका दोनों में से निकल करके आया उसको product के साथ में कंपेयर करो। पहले किसको कंपेयर किया? दोनों रिएक्टेंट्स को। अब किसको करना है? उस limiting reagent को product के साथ में। तो हमें पता है कि three mole H two form करता है कितना? Two mole N S three. तो वन मोल एच टू कितना अमोनिया फॉर्म करेगा? वन मोल करेगा two by three mole N S three. और अपने पास में है कितना एच टू? फिफ्टीन मोल। तो फिफ्टीन मोल एच टू कितना अमोनिया फॉर्म करेगा? Two by three into fifteen, यानी कि ये आपका कितना जाएगा? टेन। ये आपका कितना जाएगा? टेन मोल अमोनिया फॉर्म होगा। तो यहाँ पर भले ही आपको क्वेश्चन में उसने स्टार्टिंग में क्या बोला कि एन टू आपके पास कितने हैं? टेन मोल है, तो एन एस थ्री आप ये नहीं है कि ट्वेंटी बना दोगे, एन एस थ्री भी कितने ही बने हैं? टेन मोल बने हैं, लेकिन किसकी वजह से बने हैं? एच टू की वजह से, जिसके कितने मोल थे? फिफ्टीन। यानी कि जब दोनों के मोल दिए हुए हों, किसी रिएक्शन में दो रिएक्टेंट्स हैं और दोनों के मोल या दोनों का वेट वो आपको देकर के पूछे कि बताओ product कितना बनेगा, तो सबसे पहले उन दोनों को रिएक्शन की stoichiometry की हेल्प से कंपेयर करो आपस में कि कौन किससे कितना रिएक्ट करेगा, फिर देख लो कि कौन कम है। जो कम है वो ही limiting reagent है, और उस limiting reagent को product के साथ में कंपेयर करके आप क्या कर सकते हो, अपना product बता सकते हो कि वो कितना फॉर्म होगा और कितना नहीं होगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं स्टूडेंट्स।
इस क्वेश्चन में स्टूडेंट्स उसने सबसे पहले रिएक्शन की stoichiometry बताई है कि A plus two B equal to C, यानी A का वन मोल बी के टू मोल से रिएक्ट करके सी फॉर्म कर रहा है। और अब उसने क्वेश्चन में आपको ए के कितने मोल दिए हैं, फाइव, बी के मोल दिए हैं एट, तो और पूछा है कि बताओ सी कितना मोल बनेगा। तो स्टूडेंट सिंपल सा है, आपको क्या करना है, आपको पता है कि जब वन मोल ए रिएक्ट कर रहा है टू मोल बी से, तो आप कह सकते हो कि वन मोल ए रिएक्ट करता है कितने से, टू मोल बी से। तो ए के कितने मोल दिए उसने आपको फाइव, तो फाइव मोल ए रिएक्ट करेगा कितने से, five into two ten mole of B से। जबकि हमारे पास बी के टेन मोल है क्या, नहीं, बी के तो एट ही मोल है, एट मोल यानी कि बी आपका कम है, तो बी क्या हो गया, limiting reagent हो गया, एल आर हो गया। अब स्टूडेंट्स हमने कैसे पता किया कि बी limiting reagent है, इन दोनों को आपस में कंपेयर करके कि ए कितने से रिएक्ट करता है तो इतना इतने से रिएक्ट करेगा। जब इन दोनों को आपस में कंपेयर करके हमने limiting reagent निकाल लिया, तो अब हमें क्या करना है कि जो इनमें से limiting reagent आया उसको product के साथ में कंपेयर करना है। तो बी हमारा क्या आया था, limiting reagent, तो बी को हमने देखा कि टू मोल ऑफ बी कितना मोल सी फॉर्म कर रहा है, वन। मैं इक्वेशन यहाँ पे वापस से लिख देता हूँ, A plus two B equal to C. तो हमने देखा टू कितना फॉर्म कर रहा है, वन फॉर्म कर रहा है, तो आप कह सकते हो टू मोल बी फॉर्म करता है कितना, वन मोल ऑफ सी। अब बी के हमारे पास मोल कितने हैं क्वेश्चन के अंदर, उसने कितने बताए थे, एट मोल। तो क्वेश्चन के अंदर अगर बी के एट मोल उसने हमको दिए हैं तो हम कहेंगे टू मोल बी फॉर्म करता है वन मोल सी, तो वन मोल बी फॉर्म करेगा कितना, हाफ मोल ऑफ सी, और एट मोल बी कितना फॉर्म करेंगे, half into eight mole of C, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा फोर मोल ऑफ सी। तो स्टूडेंट्स एक सिंपल सी कैलकुलेशन आपको करनी होती है limiting reagent में। सबसे पहले रिएक्शन की stoichiometry सबसे ज्यादा जरूरी है कि आपको पता हो कि कौन सा रिएक्टेंट दूसरे रिएक्टेंट से कितने रेशियो में रिएक्ट कर रहा है। दोनों रिएक्टेंट्स को कंपेयर करो आपस में, कंपेयर करके देखो कि कौन कम है, जिसका अमाउंट स्मॉल है वो ही limiting reagent होगा, और जो limiting reagent है उसको आइडेंटिफाई करने के बाद में आप उस limiting reagent को कंपेयर करो किससे, product से, कि ये इतना फॉर्म कर रहा है तो इतना इतना फॉर्म करेगा। इस हिसाब से आप इजीली limiting reagent के क्वेश्चंस को कर सकते हो। और रिएक्शन की stoichiometry क्या होती है, रिएक्शन की शकल ही रिएक्शन की stoichiometry होती है, और वो क्या बताती है, quantitative रिलेशनशिप को बताती है कि reactants के बीच में ये quantitative रिलेशनशिप है और products के बीच में ये है। और फिर आपको limiting reagent करना होता है। Limiting reagent की डेफिनेशन क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, कि the reagent which is totally consumed in a chemical reaction known as limiting reagents. Limiting reagents always determine the amount of product. Product का अमाउंट कितना होगा ये सिर्फ limiting reagent के ऊपर डिपेंड करेगा, और जो बचा हुआ दूसरा reagent है जो एक्सेस में प्रेजेंट है उसको आप क्या नाम देते हो, excess reagent भी नाम दे सकते हो। तो स्टूडेंट्स कोई भी प्रॉब्लम हो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। Think less, do more, be happy.